फिर क्या हुआ? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया, ये सारी चीजें आ गई। हमारे दुनिया में सबसे ज्यादा रिश्ते तोड़ने के पीछे है यूएस। यूएस ने क्या किया? यूएस ने पहले देखा, जिस तरह हमारे भारतीय संस्कृति में आप देखेंगे सब लोग मिलजुल के रहते थे। पहले फैमिलीज होती थी 25-30 लोगों की, एक साथ रहते थे, चाचा, दादा, नाना, काका, 8-10 भाई रहते थे, सारे लोग साथ में रहते थे। और सेम चीज अमेरिका में भी चल रही थी। अब यूएस में आगे इंडस्ट्रियलाइजेशन, अब उन लोगों ने देखा, बड़े उद्योगपति ऊपर बैठ के सोच रहे थे कि यार हम लोग इधर जो बैठे हैं, हमारे अगर प्रोडक्ट्स ज्यादा बिकने हैं तो हमको रिपीट सेल करनी पड़ेगी। अब 20 लोगों के घर पे अगर एक ही रेडियो होगा या एक ही वॉशिंग मशीन होगा तो सेल तो वापस बढ़ ही नहीं रही ना। तो इन लोगों ने बोला क्या किया जाए, तो इन लोगों ने जो बड़े बिजनेसमैन थे पॉलिटिकल पार्टीज को पैसा खिलाना शुरू किया। तो पॉलिटिकल पार्टीज ने कैंपेन करना शुरू किया कि बड़ा घर अच्छा नहीं है, उसके नेगेटिव डीमेरिट्स बताने शुरू करे कि बड़े घरों में क्लेश होते हैं। पहले हो नहीं रहते, सेटल हो जाते थे, लेकिन फिर लोग सबकॉन्शियसली अरे यार बड़े घरों में क्लेश होते हैं, तो पहले जो छोटे मोटे झगड़े हो रहे थे वो सेटल हो जा रहे थे, लेकिन फिर जब झगड़े होने लग गए तो बोले अरे हाँ यार वो पॉलिटिशियन ने सही बोला था। तो वो 20 लोगों का घर 10 लोगों का हुआ, वो 10 लोगों का घर 4 लोगों का हुआ। तो बेसिकली हम धीरे धीरे न्यूक्लियर फैमिली से आज के समय पे मोनो फैमिलीज तक जा चुके हैं।